परिचय उत्सरजन कहलाती है ये उत्सरजन अलग-अलग जीवों में अलग-अलग तरह से होता है हाँ एक कोशकी जीव इन अपशिष्टों को साधारन विसरन द्वारा शरीर के बाहर स्थित जल में निकालतेते हैं जैसे अमीबा में ये जैव द्रव्य जिल्ली से होकर होता है जबकि जटिल बहु कोशकी जीवों में उत्सरजन के लिए कुछ विशेश अंग होते हैं प्लाटे हलमिंथिस में उत्सरजी अंग प्रोटो निफ्रीडिया या फ्लेम कोशिकाएं होती है जबकि अनलिडावर के जीवों में ये अंग निफ्रीडिया होता है हाँ और संधीपाद जीवों में उत्सरजी अंग नितंबीय ग्रंथियां जैसे स्पर्ष तंतु अत्वा हरित ग्रंथी और मैलपीगी नलिकाएं होती हैं जबकि मोलस्क में व्रिक होते हैं ठीक इसी तरह शूल चर्मियों में त्वचा पर उपस्थित पोप्यूली उत्सरजी अंग होते हैं जबकि यूरो कॉडेट में तंत्रिका ग्रंथी और सिफेलो कॉडेट में प्रोटो नेफ्रीडिया ये कार्य करती हैं कशे रुकी जीवों में उत्सरजन के लिए एक जोड़ी व्रिक होता है तो आओ इस विशे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पशुओं और पौधों में उत्सरजन को समझना उत्सरजन के प्रकारों के बारे में जानना मानव में उत्सरजन को समझना उत्सरजन संबंधी सभी अंगों के बारे में जानना फेपणों द्वारा होने वाले उत्सरजन को समझना तोचा से होने वाले उत्सरजन के बारे में जानना मोत्र प्रणाली की सनचन और कारे प्रणाली के बारे में जानना मोत्राशय की सनचन और कारे प्रणाली के बारे में जानना व्रिक कानों की सनचन और कारे प्रणाली को समझना कृत्रिम व्रिक और अपोहन का अध्येयन करना मानव में उत्सर्जन मानव में प्रात्मिक उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ी व्रिक, एक जोड़ी मूत्र वाहनी, एक मूत्राशय और एक मूत्र मार्ग होता है जबकि मनुष्य के माध्यमिक उत्सर्जन तंत्र में फेपड़े, त्वचा, बड़ी आथ और यक्रित शामिल है फेपड़ों द्वारा उत्सर्जन फेपड़े श्वासन के समय उत्पन हुई कार्बन डायोकसाइड और जल वाश्प का उत्सर्जन करते हैं त्वचा द्वारा उत्सर्जन त्वचा में इस्थित स्वेद ग्रंथी की साहता से त्वचा यूरिया, लवन तथा जल को उत्सर्जित करती है स्वेदियानी पसीना त्वचा में छोटे-छोटे छिद्रों से बाहर निकलता है ब्रीदांत्र द्वारा उत्सर्जन ब्रीदांत्र गुदा की साहता से नापचने योग की भोजन को मल के रूप में बाहर निकाल देती है यह अप्शिष्ट पदार्थों का भंडारंक्षित्र है जहां ये बाहर निकाले जाने की प्रतीक्षा करते हैं मूत्र उत्सर्जन तंत्र वे अंग जो मूत्र को बनाते हैं उनका भंडारं करते हैं और उत्सर्जित करते हैं सम्मिलित रूप से मूत्र उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं इसमें एक जोड़ी व्रिक, एक जोड़ी मूत्र वाहिनी, एक मूत्राशय और एक मूत्र मार्ग होता है व्रिक में उत्पन मूत्र, मूत्र वाहिनीयों से गुजर कर मूत्राशय में पहुँचता है यहां यह तब तक एकत्र होता है जब तक कि यह मूत्र मार्ग के जरिये बाहर ना निकल जाए व्रिक उधर में मेरुदंड के दोनों ओर एक-एक व्रिक होता है वे बड़े, लाल, भूरे और सेम की आकरिती के होते हैं दाएं ओर के व्रिक की इस्थिती थोड़ी सी नीचे की ओर होती है व्रिक की अव्दलता को नाभिका कहते हैं जो हमेशा भीतर की ओर होती है प्रतेक व्रिक लगभग दस लाख निस्यंदन एकक या व्रिक काणों से बना होता है एक व्यक्ति को स्वस्थ रखने में व्रिक का ठीक ठंग से काम करना बेहद आवशक होता है व्रिक काणूं व्रिक के बाहरी भाग में व्रिक काणूं सम्वलित होकर व्रिक की चाल बनाते हैं और मध्ध भाग में सीधा जाते हुए व्रिक की मज्या का निर्मान करते हैं व्रिक काणूं व्रिक की कारियात्मक इगाई होते हैं प्रतेक वरक्काणूं एक लंबी कुंडलित नली जैसी सनचना होता है, जो रुधिर से नाइट्रोजन युक्त अप्शिष्टों को चानता है और मूद्र का निर्मान करता है। यूरिया मूद्र में उपस्तित मुख्य नाइट्रोजन युक्त अप्शिष्ट होता है, इसलिए मनिश्य एक उत्सर्जक के रूप में यूरियोटेलिक है। मूद्र वाहिनिया ये लंबी, संक्री, पथली, भित्ति वाली नली जैसी सनरचनाएं होती हैं, जो व्रिक्य की नभिका से प्रारंब होकर नीचे की तरफ जाती हुई मूद्राशय से मिलती हैं। मूद्र वाहिनिया मूद्र को व्रिक्य से मूद्राशय तक क्रमा कुण्चन द्वारा ले जाती हैं। मूद्राशय एक पतली भित्ति वाली, लचीली, नाशपाती के आगार की और प्रासारे थैली होती है, जो उदर के निचले भाग में सिथ होती है। मूद्राशय मूद्र की अस्थाई भंडारन करने की थैली होती है। मूद्राशय कोमल मा स्पेशियों से बना होता है, इसलिए यह तंत्र का तंत्र के नियंत्रन में होता है। मोत्र मार्ग एक मास पेशिये और नलीदार सनचना है, जो मोत्र आशे से शरीर के बाहर तक होता है. मोत्र मार्ग ही मोत्र को शरीर से बाहर निकालता है. बोमन संपुट दो भित्ती वाला एक कप होता है, जो वरिक्किय चाल में उपस्तित होता है. यहाँ समतल कोशिकाओं से बनी पतली और अर्धपारदर्शी उपकला का बना होता है. बोमन संपुट के विवर में रुधिर कोशिकाओं का एक गुच्छा होता है, जिसे ग्लो मेरूलस कहते हैं, यह अभिवाही धमनी के विभाजित होने के फल सरूप बनता है. बोमन संपुट और ग्लो मेरूलस को समिलित रूप से मेल पीघी का अथवा विरिक्किये संपुट कहते हैं. ग्लो मेरूलस वो जगा है जहां दाप के अंतरगत चनन होता है, जिसे अती सूक्ष्म चनन कहते हैं. इस प्रकार बना हुआ निसियंद ग्लो मेरूलर अथवा विरिक्किये निसियंद कहलाता है. विरिक्किये नलिकाएं विरिक्किये नलिका लंबी और कुंडलित होती है तथा तीन भागों में बटी होती है. निकटस्थ सम्वलित नलिका, हैनले का लूप, दूरस्थ सम्वलित नलिका निकटस्थ सम्वलित नलिका व्रिक का सम्वलित भाग होती है तथा व्रिक्किये चाल में स्थित होती है यहां वरिक्किये निसियंद से सोडियम, कैल्शियम, अमीनो अम्ल इत्यादी का चैनित पुन्दराफ शोशन होता है हैले का लूप नलीका का यू आकरिती का भाग होता है तथा वरिक्किये मज्जा में उपस्तित होता है यहां दो शाखाओं का बना होता है अवरोही शाखा यहां पतली भित्ती की होती है तथा आरोही शाखा यहां मोटी भित्ती की बनी होती है अवरोही शाखा जल के लिए पारदर्शी होती है किन्तु खनिजों जैसे सोडियम क्लोराइट के लिए अपारदर्शी होती है आरोही शाखा खनीजों जैसे सोडियम क्लोराइट के लिए तो पारदर्शी होती है, किन्तु जल के लिए अपारदर्शी होती है, यहां मूद्र की सांद्रता बढ़ती है दूरस्त संवलित नलिका वह संवलित भाग है जो वरिक्किये मज्जा में स्थित होता है, यह संग्राही नलिका में खुलता है व्रिक्किये निस्यंद में उपस्थित अधिक्तम जलकी मात्रा दूरस्त संवलित नलिका तथा संग्राही नलिका की भित्ती द्वारा पुनरफ शोशित हो जाती है। मूत्र का निर्माण रुधिर से वर्जय पदार्थों का चनन करना ही मूत्र निर्माण का उद्देश्य है। ठीक वैसे ही जैसे कारबन डायोकसाइट रुधिर से फेपलों में अलग हो जाती है। नाइट्रोजन युग्त वर्जय पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक अमल रुधिर से वर्ख में अलग होते हैं। इसलिए इस पर कोई आश्चरे नहीं होना चाहिए। यदी वर्ख का आधार भूत चननतंद्र फेपलों जैसे ही पतली भित्ती वाली रुधिर कोशिकाओं का गुच्छा हो। वर्ख में प्रतेक रुधिर कोशिका गुच्छ नली के कप की आकरिती वाले छोड से संबध होता है। जिसमें मोत्र निसियंद एकत्रित होता है। प्रारंबिक निसियंद में कुछ पदार्थ जैसे गुलुकोज, अमीनो अमल, लवन और जल की बड़ी मात्रा उपस्तित होती है। जो नलिका में मोत्र के आगे बढ़ने पर चैन द्वारा पुनरवशोशित हो जाती है। जल का पुनरवशोशन इस बात पर निर्भर करता है कि शरीर में जल की कितनी अतरिक्त मात्रा उपस्तित है। और उसमें घुले अपशिस्थ पदार्थों की कितनी मात्रा है जिनका उत्सरजन होना है। मोत्र का भंडारण मोत्र आशे में तब तक होता है जब तक उसमें दबाव इतना बढ़ जाए कि मोत्र मार के द्वारा मोत्र त्याग करने की एक्षा होने लगे। कृत्रीम व्रिक, रुधिर अपोहन व्रिक जीवित रहने के लिए अनिवार अंग है। वहसे कारक जैसे संक्रमन, चोट, अथवा व्रिक में बाधित, रुधिर, संचार व्रिक की क्रियाशीलता को कम कर देते हैं। इसके कारण, शरीर में विशैले वर्जय पदार्थ एकत्रित होने लगते हैं, जिसके कारण, व्रित्यु भी हो सकती है। विख्य के कारें बंद कर देनी की स्थिती में कृत्रिम विख्य का उपयोग किया जा सकता है जो नायट्रोजन युक्त वरजय पदार्थों को रुधिर से अपोहन दौरा हटाने का उपकरण है क्रित्रिम व्रिकों में बहुत सी नलिकाएं जिनमें एक अर्ध पारदर्शी रेखा होती है अपोहन विलियन से भरी टंकी में डूबी होती है इस द्रव का परासरणदाब रुधिर के परासरणदाब के बराबर होता है लेकिन इसमें नैट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थ नहीं होते हैं रोगी का रुधिर इन्ही नलिकाएं से होकर गुजरता है यहां से गुजरते समय रुधिर में उपस्थिद्वर्जय पदार्थ विसरन द्वारा अपोहन विलियन में चले जाते हैं शुद्ध रुधिर को पुनाहरोगी के शरीर में भीज दिया जाता है यहां वर्क्य की कारे प्रणाली के ही समान है लेकिन यह अलग है क्योंकि इसमें पुनरवशोशन नहीं होता है साधारण तिया एक स्वस्थ व्यस्क के वर्क्य में प्रति दिन 180 लीटर प्रारंभिक निसियंद बनता है हालकी प्रति दिन उस्थ सर्जिद मातरा एक या दो लीटर ही होती है क्योंकि बागी बचा निसियंद वर्क्य नलिकाओं में प्रणरवशोशित हो जाता है पौधो में उस्थ सर्जन पौधो में उस्थ सर्जन पशुवशों से अलग दूसरे ही तरह से होता है प्रकाश संशिलेशन के समय बनी ऑक्सीजन ही इनमें वर्जय पदार्थ होती है हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि पौधे कारबन डायोकसाइट और ऑक्सीजन का किस प्रकार नियमन करते हैं वे वाश पौध सर्जन द्वारा जल की अतरिक्त मात्रा को उसर्जित कर देते हैं दूसरे अपशिष्ट पदार्थ उनके उत्तकों में उपस्थित मृत कोशिकाओं में रहते हैं पौधों को अपने कुछ भागों जैसे पत्तियों को खोकर ही वर्जय पदार्थों से छुटकारा मिलता है बहुत से अपशिष्ट पदार्थों का भंडारण कोशिकी रिक्तिकाओं में होता है वर्जय पदार्थ पत्तियों में एकत्रित हो जाते हैं जो बाद में तूट जाती हैं दूसरे वर्जह पदार्थ जैसे रेजिन और गूंद पुराने जायलम में एकत्रित होते हैं। पौधे कुछ अप्शिस्ट पदार्थों को अपने आसपास की मिर्दा में भी उत्सर्जित करते हैं। क्या आप जानते हैं? शरीर से मूत्र को बाहर निकालना मिक्चुरिशन है जिसे साधरन तया मूत्र त्याग करना कहते हैं। मदुमेह में गलाइकुजूरिया नाम की शरकरा की मात्रा बढ़ जाती है। एक सामाने व्यक्ति एक दिन में 1.5 से 1.8 लीटर मूत्र का त्याग करता है। मादा में मूत्र वाहिनी से केवल मूत्र आता है। जबकि नर्मे मूत्र और शुक्राणू दोनों इसलिए नर्मे इसे मूत्र जनन नलिका कहते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। उस्रजन में नाइट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थों को बाहर निकाला जाता है। जबकि ओस्मोर रेगुलेशन में शरीर द्रव में जलकी मात्रा को नियंत्रित किया जाता है। अलग-अलग पशों में अलग-अलग उस्रजी अंग होते हैं जबकि निम्नस्त्रिय जीवों में शरीर की त्वचा से ही उस्रजन होता है। मनिशिक का उस्रजन तंत्र व्रिक, मूत्रवाहिनियों, मूत्राशय और मूत्रमार्ग से मिलकर बना होता है। व्रिक्क में उस्सरजी इकाईयां होती हैं जिन्हें व्रिक्काणू कहते हैं प्रतेक व्रिक्काणू बोमन संपुट और व्रिक्किये नलिका से मिलकर बना होता है बोमन संपुट में ग्लो मेरूलस होता है जिसमें अती सूक्ष्म छनन होता है जबकि व्रिक्खिये नलिकाओं में चैनित पुनरव शोशन होता है रुधिर अपोहन उस स्व्यक्ति के रुधिर से नैटोजन युक्त वर्जय पदार्थों को क्रित्रिम व्रिक्खिय की सहता से निकालने की क्रिया है जिसका व्रिक्ख खराब हो जगा हो पौधों में आक्सीजन और अतरिक्ट जल रंधरों द्वारा बाहर निकल जाता है झालने की सहता है